नमस्कार दोस्तों, Python के इस नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे variables एंड datatypes के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो ये वीडियो को एटलीस्ट स्किप मत करना, राइट। It's a request, ये वीडियो को स्किप मत करना। अगर ये वीडियो को आपने स्किप कर दिया तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, राइट। तो फ्यूचर में हम लोग जो भी काम करने वाले हैं Python में, वो सब कुछ डिपेंडेड है यही वीडियो में, वीडियो के ऊपर, राइट। तो इस वीडियो को काइंडली स्किप मत करना। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं डेटा क्या होता है। सबसे पहले हमें, हमें सीखना है डेटा क्या है, फिर हम लोग पढ़ेंगे datatypes kya hota hai, फिर हम लोग पढ़ेंगे variables क्या होता है, राइट। तो सबसे पहले जान लेते हैं डेटा क्या होता है। देखिए, डेटा होता है कुछ सेट ऑफ वैल्यूज़ जो हम लोग स्टोर कर सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं। तो हमारा स्कूल में क्या होता था, एक रजिस्टर होता था जहाँ पे हमारा नाम लिखा रहता था और हमारा अटेंडेंस लिखा रहता था, कितना अटेंडेंस परसेंटेज लिखा रहता था, राइट। तो ये सब सारा कुछ होता है डेटा। जब ये हम लोग कंप्यूटर में, अ, स्टोर करते हैं तब उसको हम लोग बोलते हैं डिजिटल डेटा, राइट। तो data just are set of values those we can store and analyse. तो यही होता है आपका डेटा। अब ये जो डेटा हम लोग स्टोर करते हैं इसका कुछ टाइप होता है, मतलब डेटा जो हम लोग स्टोर कर रहे हैं उसका एक पर्टिकुलर टाइप होता है, उसको हम, उसको हम लोग बोलते हैं डेटा टाइप। अब डेटा टाइप बहुत सारा, बहुत सारा टाइप का होता है, जैसे कि इंट होता है, इंटीजर होता है आपका, फ्लोट होता है, डबल होता है, लॉन्ग होता है, कैर होता है, स्ट्रिंग होता है, कई सारे datatypes अवेलेबल हैं हमारे मार्केट में, राइट। बट हम लोग Python में कुछ ही चुने हुए datatypes को बा-, बात करेंगे। Programming to programming datatypes vary करता है, मतलब आप अगर जावा करते हैं तो जावा में होता है आपका long data type, double data type. C, C plus plus करेंगे तब उसमें भी आपको लॉन्ग डबल मिलेगा, लेकिन Python में लॉन्ग डबल ये सब नहीं मिलता है, राइट। तो Python में क्या मिलता है, Python में इंट डेटा टाइप होता है, फ्लोट होता है, आ, स्ट्रिंग होता है, बूलियन होता है। अब ये सब बा-, इस सब के बारे में हम लोग बात करेंगे अभी। Let's talk about each and every one of them, right. अभी देखिए, आ, ह-, हम अगर कोई नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए 1 2 3 4 5 6, ये सब जो हम लोग नंबर को लिख रहे हैं ये होता है आपका इंट डेटा टाइप, राइट, जिसमें कोई डेसिमल पॉइंट नहीं रहेगा, राइट। जिसमें जिस भी नंबर में कोई डे-, डेसिमल पॉइंट नहीं है उसे हम लोग बोलते हैं इंट डेटा टाइप, राइट। अगर उस नंबर में एक पॉइंट आ गया, मतलब जैसे कि अभी मैं 1 2 3 4 5 6 लिख रहा था, अभी मैं अगर लिख दूं 1.5 या 1.6, 1.2, राइट, तो ऐसे अगर मैं डेसिमल पॉइंट को इंट्रोड्यूस कर दूं तब ये हो जाता है आपका float data type, right. Similarly अगर मैं, अ, कुछ स्ट्रिंग लिखूं, मतलब स्ट्रिंग मतलब क्या, हम कोई भी पैराग्राफ लिख रहे हैं या कोई भी नाम लिख रहे हैं, तो हम लोग जो डब, जब हम लोग कोई नाम पैराग्राफ ये लिखना, लिखना चाहते हैं तब उसे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग डबल कोटेशन में लिखते हैं, राइट। तो अगर मैं डबल कोटेशन में लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड, राइट, तो ये हो गया आपका एक स्ट्रिंग, राइट। अभी मैं अगर, अ, ट्रू लिखता हूं ट्रू या फॉल्स या राइट। तो ये होता है आपका बुलियन डेटा टाइप, राइट। तो अभी हम लोग ये सबको देखेंगे, तो इसके पहले हमें एक चीज जानना होगा, एक कॉन्सेप्ट हमें क्लियर करना पड़ेगा जो कि है आपका वेरिएबल। तो वेरिएबल क्या होता है, देखिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं वेरिएबल क्या होता है, राइट। तो हमारा जो कंप्यूटर होता है, कंप्यूटर में एक मेमोरी रहता है, राइट। अब उस मेमोरी को अगर आप सोचे कई सारे मेमोरी सेल्स में आप उसको डिवाइड कर दे, तो हर वो सेल, हर वो मेमोरी सेल कोई भी एक पर्टिकुलर डेटा को स्टोर करता है, राइट। ये जो अब हम लोग डेटा का बात कर रहे हैं, ये सब डेटा वो हर वो मेमोरी सेल्स में स्टोर हुआ रहता है, राइट। तो हम लोग स्टोर करने के लिए तो कोई जगह चाहिए, राइट। हमारा डेटा को स्टोर करने के लिए कुछ जगह चाहिए, तो हम लोग वो कहाँ पे स्टोर करते हैं, वो हम लोग मेमोरी में स्टोर करते हैं, कंप्यूटर का मेमोरी में स्टोर स्टोर करते हैं, राइट। तो उस मेमोरी को अगर आप सोचते हैं कि कई सारे सेल्स में हम लोग डिवाइड कर दें, तो हर वो सेल में कुछ कुछ डेटा स्टोर रहेगा, राइट। अब वो सेल को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, हम वो सेल को कैसे टारगेट करेंगे, वो टारगेट करने के लिए तो कुछ चाहिए ना हमें कि अगर मान लीजिए मेरे पास 10 सेल्स है और 10 मेमोरी सेल्स है, अब कोई भी एक पर्टिकुलर सेल को मैं टारगेट करना चाहता हूं, राइट। तो उस पर्टिकुलर सेल को मैं टारगेट कैसे करूं, उस सेल को हम लोग टारगेट करते हैं एक वेरिएबल नेम से। उस पर्टिकुलर सेल को हम लोग एक नेम असाइन कर देते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं वेरिएबल। तो अगर आसान भाषा में समझा जाए तो वेरिएबल एक काइंड ऑफ कंटेनर होता है, राइट, या आप बोल सकते हैं एक कंटेनर का नाम होता है। तो मतलब आप नाक को सीधे वे से पकड़े या उल्टा वे से पकड़े, आपका काम सेम ही होगा। मेमोरी सेल को हम लोग एक मेमोरी सेल बोलते हैं, उसके, उसका अगर हम लोग एक नाम असाइन करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं वेरिएबल नेम, राइट। अब उस वेरिएबल नेम को सिंस हम लोग मेमोरी सेल्स को असाइन कर रहे हैं तो वेरिएबल को हम लोग एक कंटेनर की तरह सोच सकते हैं। तो अभी हम लोग देखेंगे वेरिएबल क्या होता है। देखिए सबसे पहले हम लोग नेम, एक वेरिएबल ले लेते हैं नेम, राइट। नेम के अंदर मैं अगर कोई वैल्यू स्टोर करता हूं, जैसे मान लीजिए मैं नेम के अंदर स्ट्रिंग स्टोर करूंगा, तो मेरा नाम राज है तो मैंने राज स्टोर कर दिया। अभी मैं Raj is a good boy, मैं ये सब लिख सकता हूँ, या मैं सिर्फ लिख सकता हूँ हेलो, हेलो वर्ल्ड, राइट, कुछ भी लिख सकता हूँ। तो ये आपका, ये हो गया आपका एक वेरिएबल, ये हो गया आपका वेरिएबल का वैल्यू, राइट। तो वेरिएबल में हम लोग ये असाइनमेंट ऑपरेटर्स के मदद से हम लोग कोई वैल्यू को स्टोर करते हैं। अब ऑपरेटर्स के बारे में हम लोग बाद में पढ़ रहे होंगे, तो अभी चिंता करने का जरूरत नहीं है। जस्ट ये याद रखिए कि ये होता है आपका वेरिएबल, वेरिएबल में कुछ वैल्यू स्टोर करते हैं। तो ये जो वैल्यू मैंने स्टोर किया, ये वैल्यू एक है आपका डेटा, राइट। तो ये डेटा का टाइप क्या है, इस डेटा का टाइप है आपका स्ट्रिंग, राइट। अभी मान लीजिए मैंने एक और वेरिएबल ले लिया एज, एज में हम लोग, मैंने स्टोर कर दिया मान लीजिए 24, राइट। तो जब मैं, जब मैंने कोई नंबर स्टोर किया तो ये हो गया आपका इंट डेटा टाइप, राइट। तो ये वेरिएबल है आपका, एज का, एज, एज हो गया आपका वेरिएबल और ये हो गया आपका वैल्यू। ये वैल्यू को हम लोग डेटा बोलते हैं। इस डेटा को हम लोग कहाँ पे स्टोर कर रहे हैं, ये इस वेरिएबल के अंदर हम लोग स्टोर कर रहे हैं, राइट। तो अभी फिलहाल इसमें कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो ये है आपका int data type, right. Similarly अगर मैं, आ, मैं एक और वेरिएबल ले लेता हूँ, जैसे कि वेट, वेट में अगर मैंने स्टोर कर दिया eight, seventy point five K G, right. K G मैं नहीं दूंगा तो मैं सेवेंटी पॉइंट फाइव स्टोर कर देता हूँ। तो मैं, तो ये हो गया आपका एक फ्लोट टाइप वेरिएबल, क्योंकि यहाँ पे आपको एक डेसिमल पॉइंट दिख रहा है, राइट। अब मान लीजिए मैंने एक और वेरिएबल ले लिया जिसका नाम मैंने दे देता हूँ, मैं चेक दे देता हूँ, राइट। तो चेक में मैं स्टोर करता हूँ ट्रू, या मैं इसमें फॉल्स भी स्टोर कर सकता हूँ, राइट। तो ट्रू या फॉल्स हम लोग स्टोर करते हैं। तो ये जो वेरिएबल है इसमें क्या टाइप का डेटा है, बुलियन टाइप का डेटा है। तो मैंने जो ये सब वैल्यू इस वेरिएबल में स्टोर किया है, तो इस वेरिएबल का जो टाइप है वो कैसे हमें पता चलेगा कि इसका टाइप क्या है। तो इसके लिए एक फंक्शन होता है जिसका नाम होता है टाइप फंक्शन। उसके मदद से हम लोग हम लोग पता कर सकते हैं कि उस जो वेरिएबल है उस वेरिएबल का क्या टाइप है, राइट। तो मैं क्या करूंगा, मैं प्रिंट फंक्शन को यूज करूंगा। सबसे पहले प्रिंट फंक्शन को, अब देखिए फंक्शन फंक्शन मैं बार बार यूज कर रहा हूं, बाद में हम लोग फंक्शन के बारे में पढ़ रहे होंगे, तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं है। सिर्फ ये मा-, मान के चलिए कि फंक्शन कोई भी एक पर्टिकुलर टास्क को अकम्प्लिश करने के लिए हमें, हम यूज करते हैं, राइट। अभी फिलहाल के लिए हम लोग प्रिंट फंक्शन को यूज कर रहे हैं और प्रिंट फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन हम लोग यूज करेंगे जिसका नाम है टाइप, राइट। अभी टाइप लिख के मैं यहाँ पे नेम दे दूंगा। तो अभी मैं अगर टर्मिनल को ओपन करता हूँ, टर्मिनल ओपन करके यहाँ पे मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ, तो देखिए, तो देखिए यहाँ पे क्लास एस टी आर आ गया। एस टी आर मतलब स्ट्रिंग। तो फर्स्ट जो नेम, ये जो नेम वाला वेरिएबल है इसका क्या टाइप है, इसका टाइप है स्ट्रिंग, राइट। तो इस, इस, इस पर्टिकुलर वेरिएबल का डेटा टाइप है स्ट्रिंग। और अभी मैं अगर एज को भी प्रिंट करता हूँ, देखिए यहाँ पे मैं, मैं प्रिंट फंक्शन को यूज करके टाइप फंक्शन को यूज करके एज मैं प्रिंट कर देता हूँ। तो अभी देखिए अभी क्या होगा, तो देखिए एज का जो, अ, वेरिएबल है इसमें मैंने इंट डेटा टाइप स्टोर किया था, तो ये यहाँ पे I N T int दिखा रहा है, राइट। अभी मैं एक और प्रिंट फंक्शन लेता हूँ, प्रिंट फंक्शन लेके इसमें, इसके अंदर टाइप फंक्शन ले लेता हूँ। टाइप फंक्शन लेके मैं वेट को यहाँ पे दे देता हूँ। तो अभी देखिए ये मुझे फ्लोट दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए फ्लोट, राइट। तो फ्लोट टाइप का वेरिएबल, वेरिएबल है ये वेट, राइट। अभी मैं अगर प्रिंट चेक करता हूं प्रिंट टाइप मैं चेक दे देता हूँ। तो अभी मैं इसको अगर रन करता हूँ तो देखिए ये इस, इसका बूल आ रहा है। बूल मतलब बूलियन। अब ऐसे कई सारे datatypes है Python में जो कि आपको अगर पता लगाना है तो आप सिंपली इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। आप अगर लिखेंगे Python datatypes और ये जो फर्स्ट लिंक है यहाँ पे आप चले जाते हैं तो आपको यहाँ पे दिख रहा है इतना सा, इना, इतना सारा टाइप्स का डेटा टाइप है, राइट। एक होता है आपका एस टी आर मतलब स्ट्रिंग डेटा टाइप, फिर आपका है इंट, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स। अच्छा, कॉम्प्लेक्स नंबर को कैसे पता चलेगा आपको? तो मैं अगर एक और ले लेता हूँ, एक और वेरिएबल ले लेता हूँ, एक्स वाई जेड, जस्ट कुछ वेरिएबल नेम ले लेते हैं, एक्स ले लेते हैं, राइट। एक्स में लेके मैं एक टू जे ऐसा, ऐसा टाइप का कोई नंबर स्टोर करता हूँ, तो ये हो गया आपका कॉम्प्लेक्स नंबर, राइट। अभी मैं अगर देखिए इसको मैं प्रिंट करता हूँ, देखिए टाइप अगर मैं प्रिंट करता हूँ एक्स का, एक्स का अगर टाइप प्रिंट करूँगा मैं तो इस ये कॉम्प्लेक्स दिखाएगा। देखिए यहाँ पे कॉम्प्लेक्स दिखा रहा है, तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, उसके लिए इस, इस वेरिएबल का टाइप दिखा रहा है आपका कॉम्प्लेक्स यहाँ पे। अभी देखिए यहाँ पे int, float, complex, list, tuple, range. अब देखिए ये जो है लिस्ट, टपल, फिर आपका यहाँ पे डिक्शनरी, डी आई सी टी, ये, ये सब हम लोग अ, अ, एक अलग वीडियो में पढ़ रहे होंगे, अलग-अलग इसका वीडियो रहेगा, राइट। तो ये अभी हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे इस वीडियो में क्योंकि ये थोड़ा, थोड़ा लंबा टॉपिक है, तो इसके लिए हम लोग इसको बाद में देख रहे होंगे, राइट। तो अभी चिंता करने का ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए यहाँ पे डिक्ट है, मैपिंग टाइप में डिक्ट है, आपका सेट टाइप में सेट, फ्रोजन सेट है आपका, बूलियन टाइप में बूल जिसको हमने अभी डिस्कस किया, ट्रू एंड फॉल्स होता है आपका boolean type, boolean data type. फिर बाइनरी टाइप्स में आपका bytes, byte array, memory view आता है, और नन टाइप में आपका नन टाइप डेटा टाइप आता है। नन टाइप मतलब कुछ भी नहीं, राइट। तो अभी अगर मैं एक, एक और वेरिएबल ले लेता हूँ, जेड, जेड नाम का ले लेते हैं एक वेरिएबल, इसमें मैं लिख देता हूँ नन, राइट। अभी अगर मैं इस जेड को प्रिंट करूँगा, इस जेड को मैं प्रिंट करूँगा टाइप फंक्शन को लेके, तो देखिए यहाँ पे नन टाइप दिखा रहा है। तो इसका, इसमें जब मैंने नन दे दिया तो इस वेरिएबल में नन टाइप का डेटा टाइप स्टोर हो गया, राइट। तो यहाँ पे इतना सारा datatypes है अवेलेबल Python में, आप जाके कई कभी भी जाके आप इसको रेफरेंस कर सकते हैं इस वेबसाइट से। तो आशा करता हूँ आपको variables और datatypes के बीच में डिफरेंस और वेरिएबल और datatypes का मतलब क्या होता है ये समझ में आ गया है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching.